हेलो फ्रेंड्स, मैं एक नया वीडियो के साथ फिर से आ गया हूँ। मेरे चैनल का नाम है Happy To Help You. आज आप देख रहे हैं फिंगरप्रिंट अटेंडेंस सिस्टम। मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो है attendance using fingerprint on Android phone. आप एंड्रॉयड फ़ोन से, मोबाइल से आप अटेंडेंस ले सकते हैं। इस वीडियो में काफ़ी सारा व्यूज़ आया था, आप लोगों को पसंद आया था, मगर इसी वीडियो को जो एप्लीकेशन है उसको मैं थोड़ा अपग्रेड किया हूँ और भी नया फीचर्स मैंने डाला है, ठीक है। मगर मेन जो इम्पोर्टेंट है इस वीडियो में जो डेटाबेस था मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, एक बार थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या-क्या चीज़ यूज़ कर रहा हूँ।
डेट और टाइम।
यहाँ पे जो डेटाबेस है, जो मेरा एप्लीकेशन है, यहाँ पे देख पा रहे थे, ओके। और इसमें क्या होता है, जो डेटाबेस है वो एयरटेबल है। एयरटेबल में जितना सारा लिमिटेशन है, मतलब काफ़ी सारा डेटा आप स्टोर नहीं कर पाएंगे। वहाँ पे प्रीमियम था, आपको पेड करना पड़ रहा था डेटाबेस के लिए। मगर मैं अभी जो डेटाबेस देने जा रहा है ना, मतलब गूगल फॉर्म है, वो ओपन सोर्स है, इसका कोई डेटाबेस का चार्जेस नहीं लगता, ओके। तो, तो चलिए मैं एक बार दिखा देता हूँ इसको। जो डेटाबेस है वो एयरटेबल है। मैं अभी जो एप्लीकेशन दिखाने जा रहा हूँ वो है आपका google sheet है। मैं पहले डेटाबेस को आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए इस तरीके से नाम और टाइम, इसमें टाइम ना करके मैं, अ, छोड़ दीजिए, पर फिलहाल मैं टाइम ही कर देता हूँ, ठीक है। टाइम और डेट यहाँ पे दोनों से चीज़ आएगा और यहाँ पे स्टूडेंट, एम्प्लॉय जो भी हो उसका नाम आएगा। जो आप टाइप करेंगे एप्लीकेशन में वो नाम यहाँ पे शो करेगा, ओके। तो चलिए एक बार मैं एप्लीकेशन को दिखा देता हूँ। रुकिए, मैं मोबाइल को मेरे एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। एक मिनट, देख सकते साइड में शो कर रहे हैं यहाँ पे पहले लिखा हुआ है नेम और डेट, ओके। तो, तो यहाँ पे नेम और डेट दिखा रहा है और साइड में देखिए डेट ऑटोमेटिकली फिल किया है। जो आपका मोबाइल में डेट सेट किया जाएगा वो इंटरनेट से डेट ऑटोमेटिकली बैठा लेगा। आज ही का डेट में वो एप्लीकेशन रन हो रहा है और आज ही का डेट में वो अटेंडेंस लेगा यहाँ पे, ओके। तो चलिए यहाँ पे क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक बार यहाँ पे नाम दे के चेक करता हूँ। मान लीजिए कोई रिसेप्शनिस्ट बैठा है, उसके पास कोई एम्प्लॉय वगैरह को जो, जो भी हो जिसका अटेंडेंस आप लेना चाह रहे हैं तो उसका आया है, वहाँ पे आप लिख दीजिए इस तरीके से नाम लिख दिए, इस तरीके से आपका नाम लिख लिए, जो एम्प्लॉय आएगा, जो स्टूडेंट आएगा, उसका डेटाबेस मतलब उसका नेम आप यहाँ पे पुट कर दिए। डेट तो ऑटोमेटिकली बैठा ही है, मगर इसमें क्या करता है, मार्क अटेंडेंस करना पड़ता है। मार्क अटेंडेंस जब भी किए ना तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट मांग रहा है, तो फिर चलिए मैं फिंगरप्रिंट भी दे देते हैं, इसको सही फिंगरप्रिंट दे देते हैं। मोबाइल में जो फिटेड है वही फिंगरप्रिंट यहाँ पे काम करेगा, अदरवाइज वो काम नहीं करेगा। मैं वो भी दिखा रहा हूँ काम करने में क्या होता है और नहीं काम करेंगे तो क्या होगा। आप डेटाबेस में थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ब्लैंक है। मैं जब भी यहाँ पे फिंगरप्रिंट दे रहा हूँ, देख लीजिए, प्लीज वेट।
Attendance marked successfully.
आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट आ गया और नेम आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप डेट एंड टाइम उसको ले सकते हैं। टाइम फिलहाल ऐड नहीं किए, जब मैं, मैं आपको एप्लीकेशन में दूँगा तो वहाँ पे टाइम और डेट दोनों ही ऐड होगा। ओके, तो मैं डेमो पर्पस के लिए ऐसे मैं दिखा रहा हूँ इसको डेट देके, क्योंकि मेरा और भी क्लाइंट था वो डेट का हिसाब से मांगा था एप्लीकेशन, तो इसीलिए मैं इसी वीडियो को डेट से ही किया हूँ। मैं आपको आपका रिक्वायरमेंट अगर होगा तो टाइम देके मैं टाइम दे के भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अटेंडेंस मार्क सक्सेसफुली दिखा दिया। वहाँ पे न्यू अटेंडेंस करेंगे तो अगर दूसरा बंदा का अटेंडेंस करना है तो यहाँ पे बटन दिया गया है न्यू अटेंडेंस। ओके, यहाँ पे देखिए सत्यजीत चैटर्जी और डेट वेट सब आ गया। उसके बाद मैं और एक नाम देता हूँ राज रॉय, ठीक है। इसके बाद मैं मार्क अटेंडेंस करेंगे। इसके बाद मैं क्या करूँगा ना, गलत अटेंडेंस दूँगा, मतलब गलत आ, क्या बोलते हैं उसको, गलत फिंगरप्रिंट दूँगा। ओके, तो चलिए मार्क किए। उसके बाद देखिए मेरे मोबाइल में फिटेड जो है वो नहीं दे रहा हूँ, इसको मैं गलत दे रहा हूँ।
You are not author you are not authorized to mark attendance.
You are not authorise to mark attendance, ठीक है। वो यहाँ पे डेटाबेस में चेक करिए, यहाँ पे स्टोर भी नहीं हुआ, मगर इसको मैं सही पे अगर देंगे तो फिर देखिए
Attendance marked successfully.
Attendance mark successfully, वहाँ पे राज रॉय शो कर दिया और डेट भी शो कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आप एप्लीकेशन को रन कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, जो डिवाइस जिसका डिवाइस है वही सिर्फ अटेंडेंस ले सकता है, अदरवाइज कोई नहीं ले सकता है। ऐसा भी हो सकता है आपका मोबाइल में फिंगरप्रिंट ना हो, तो फिर क्या करें, अगर आपका ऐसा वाला कोई रिक्वायरमेंट है तो इसमें फिंगरप्रिंट को हटा दूँगा, उसके बाद एक सिंपली बटन दे दूँगा, तो उसमें से आप अटेंडेंस ले सकते हैं, ठीक है। दोनों एप्लीकेशन ही है मेरे पास, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जो भी चाहिए वो आप कर सकते हैं, ठीक है। इस एप्लीकेशन को अगर चाहिए तो नीचे Instagram का आईडी दिया है, उसमें आप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और एक फॉर्म दिया गया है, वो फॉर्म भी आप फिलअप करके मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू, आज का वीडियो इतने तक था। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे वीडियो को, तो फिर आगे और भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ।